नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल के अंदर आपका स्वागत है। दोस्तों, सभी भक्तों को होली की हार्दिक शुभकामनाएं और साथ ही साथ हम आशा और उम्मीद करते हैं कि आपकी होली मंगलमय और अच्छी जाए। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं हमारे शास्त्रों के अंदर कुछ चीज़ों के बारे में मना किया गया है जो हमें नहीं करनी चाहिए। जैसे कि दोस्तों, हर कोई व्यक्ति चाहता है कि होली के दिन भगवान की कृपा उसके जीवन के अंदर बनी रहे, देवी देवताओं का आशीर्वाद उसके जीवन के अंदर बना रहे। तो दोस्तों, होली दीपावली ऐसे त्यौहार के दिन आपको कुछ काम भूल कर भी नहीं करने चाहिए ताकि आपके जीवन के अंदर किसी प्रकार की समस्याएं बनी हो या फिर किसी प्रकार की कोई समस्याओं का आपको निदान नहीं मिल रहा हो। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि होली के दिन भूल कर भी आपको यह चीज़ें नहीं खानी चाहिए, अन्यथा आपको कई प्रकार की समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है। दोस्तों, बात करें जैसे कि अगर आपको कौन सी चीज़ नहीं खानी चाहिए तो सबसे पहले दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें तो होली का दिन दोस्तों सात्विकता का दिन होता है, प्रभु भक्ति का दिन होता है। इस दिन सबसे पहले इस बात का ध्यान रखें, मांस का सेवन नहीं करें। अगर कोई भक्त दोस्तों, क्योंकि होली के दिन जीवों को बचाने और प्रकृति का त्योहार मनाया जाता है, इस दिन अगर आप इस प्रकार का कोई गलत कार्य करते हैं, मांस का या पशु पक्षी से जुड़ी चीज़ों का सेवन करते हैं, तो समझ लीजिए कि आपके जीवन के अंदर देवी लक्ष्मी प्रवेश नहीं करती है, बल्कि आपको देवी देवताओं के क्रोध का भी सामना करना पड़ सकता है। इसी तरह दोस्तों अगली चीज़ की बात करें तो इस बात का ध्यान रखें दोस्तों, होली के दिन कभी भी आप आपके आसपास कोई ऐसी जगह या फिर ऐसा घर जिस घर के अंदर हमेशा कलह बनी रहती है, लड़ाई झगड़ा होता रहता है या किसी न किसी रूप से उस घर के अंदर अशांति रहती है, और अगर होली के दिन वह आपके घर के अंदर कुछ ऐसी चीज़ लेकर आते हैं तो आपको भूल कर भी ग्रहण नहीं करनी चाहिए। अगर आप ऐसे व्यक्ति जो हमेशा अपने घर के अंदर लड़ाई झगड़ा आदि रखते हैं और आप उनके घर का कुछ ग्रहण करते हैं तो दोस्तों उसका आपके ऊपर भी प्रभाव पड़ता है और देखते ही देखते आपको कंगाली का भी सामना करना पड़ सकता है। इसी वजह से ऐसे घर का आपको ग्रहण नहीं करना चाहिए। इसी तरह दोस्तों होली का दिन खुशियों का दिन माना जाता है। इस दिन दोस्तों इस बात का ध्यान रखें, बासी भोजन ग्रहण नहीं करें। अगर आपने रात को कुछ ऐसा बनाया जो कि सुबह तक बासी माना जाता है, ऐसी चीजें होली के दिन आप ग्रहण खुद ना करें और न ही होली के दिन किसी अन्य व्यक्ति को दान के अंदर ऐसी चीजें देनी चाहिए, अन्यथा आपको कई प्रकार के नुकसान झेलने पड़ सकते हैं, आपको कई प्रकार के दुखों का सामना करना पड़ सकता है। इसी वजह से इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। इसी तरह दोस्तों होली का दिन सात्विकता का दिन होता है, तो इस दिन ध्यान रखें कि बिना नहाए धोए आप किसी भी प्रकार की चीज खुद न ग्रहण करें और न ही आप होली के दिन किसी को भी या आप स्वयं बिना नहाए धोए रसोई के अंदर प्रवेश न करें और न ही किसी प्रकार की चीज़ बनाएं, अन्यथा आपके जीवन के अंदर मंगल दोष लग सकते हैं। तो इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए ताकि आपके ऊपर किसी प्रकार का दुख दारुण्य न हो। इसी तरह दोस्तों होली के दिन कभी भी ऐसे व्यक्ति के साथ का भी भोजन आपको ग्रहण नहीं करना चाहिए। दोस्तों ऐसे व्यक्ति जो कि जानवरों का व्यापार करते हैं, मांस आदि खाते हैं या उनको मारते करते हैं, ऐसे व्यक्ति का। दूसरा होता है दोस्तों ऐसे व्यक्ति जो शराब आदि बेचते हैं, ऐसे व्यक्ति, या फिर ऐसे व्यक्ति जो चोरी चकारी या झूठ बोलकर धन कमाते हैं, ऐसे व्यक्तियों के पास आपको भूलकर भी नहीं जाना चाहिए और ना ही ऐसे व्यक्तियों से आपको भोजन ग्रहण करना चाहिए। अगर आप इन लोगों से भोजन ग्रहण करते हैं तो आपको कई प्रकार के दुखों का सामना करना पड़ सकता है। इसी तरह दोस्तों अगली चीज की बात करें तो इस बात का ध्यान रखें, मसूर की दाल का सेवन। दोस्तों होली के दिन मसूर की दाल का सेवन करना अच्छा नहीं माना जाता। मसूर की दाल का सेवन होली के दिन आप त्याग दें, उसके बाद आप कभी भी खाएं, लेकिन हाँ होली के दिन आप मसूर की दाल का दान जरूर करें, आपको सहस्त्र गुना फल की प्राप्ति होती है और आपके जीवन के अंदर फायदा देखने को मिलता है। इस बात का आपको साक्षात प्रभाव देखना है तो आप खुद देख लीजिए किस दिन इस प्रकार की चीज करके देखिए, आपको फायदा प्राप्त होता है। दोस्तों इसी दिन प्रकार अगर देखा जाए तो होली के दिन ऐसा भी माना जाता है कि ऐसी स्त्री जो कि पर पुरुष गमन करता हो या ऐसा पुरुष जो पर स्त्री गमन करता हो, ऐसे व्यक्ति के हाथ का भोजन भी आपको भूल कर भी नहीं करना चाहिए। ऐसे व्यक्ति जो अपने माता पिता के नहीं हुए, ऐसे व्यक्तियों के साथ भी अगर आप भोजन करते हैं या उनका हाथ का भोजन ग्रहण करते हैं तो समझ लीजिए कि आपके जीवन के अंदर इस होली के बाद खुशियां नहीं बल्कि दरिद्रता प्रवेश करती है और आपको कई प्रकार के दुखों का सामना भी करना पड़ सकता है। इसी वजह से इस बात का ध्यान रखें। दोस्तों इसी तरह इस बात का ध्यान रखें, होली के दिन आपके घर के अंदर दूध आदि नहीं फटना चाहिए। अगर होली के दिन दूध उफनकर बाहर आ जाता है या दूध फट जाता है तो दोस्तों बहुत बड़ी नकारात्मकता का संकेत माना जाता है। और अगर आप लगातार यह कार्य करते हैं तो समझ लीजिए कि आप अपने जीवन के अंदर खुद दरिद्रता को लेकर आ रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि होली के दिन आपने अगर किसी प्रकार का पाप आदि किया है और आप उससे बचना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि उसका जो आपने किसी प्रकार के कर्म किया और उसका आपको अच्छा प्रभाव मिले, न कि आपको कोई प्रकार के दुखों का सामना करना पड़ रहा है, तो आप होली के दिन गौ माता को जरूर कुछ न कुछ खिलाएं। निश्चित तौर पर आपके जीवन के अंदर जो परेशानियां आ रही थी वह समाप्त हो जाती है। दोस्तों इसी तरह होली सकारात्मकता लाने का त्यौहार है, माता लक्ष्मी का घर आगमन का त्यौहार है। तो इस बात का ध्यान रखें, होली के दिन किसी भी प्रकार की सामग्री को प्लास्टिक के बर्तन के अंदर डालकर नहीं खाएं। अगर आप होली के दिन प्लास्टिक का बर्तन यूज लेते हैं और प्लास्टिक के बर्तन के अंदर किसी प्रकार की कोई सामग्री रखकर आप खाते हैं तो दोस्तों आपके ऊपर राहु दोष लग जाता है और होली की सकारात्मकता का आपको फायदा प्राप्त नहीं होता है। तो इस बात का ध्यान रखें, होली के दिन आपको प्लास्टिक के बर्तन का उपयोग नहीं करना है। इसी तरह दोस्तों होली के दिन अगर हाँ कुछ एक आध कढ़ाई को छोड़कर काले कलर के बर्तन या काले रंगों के अंदर किसी प्रकार की सामग्री को बनाना भी दुखदाई और राहु का घोतक माना जाता है। तो इसी बात का ध्यान रखें, होली के दिन जितना हो सके काले पात्र के अंदर या काले बर्तन के अंदर कुछ भी आपको नहीं पकाना या नहीं बनाना चाहिए, ताकि आपको उसका नकारात्मक परिणाम देखने को न मिले, बल्कि सही और सकारात्मक परिणाम आपके घर परिवार के अंदर आए। दोस्तों इसी तरह होली के दिन आप इस बात का भी ध्यान रखें कि गर्भवती महिला के साथ किसी प्रकार की कोई सामग्री होती है तो उस, उसके हाथ की आपको बनवाकर नहीं खानी चाहिए, बल्कि इस दिन तो किसी गर्भवती महिला को घर बुलाकर खाना खिलाना बहुत ही अच्छा माना जाता है। अगर आपके आसपास कोई गर्भवती महिला या कोई भी हो तो आप उन्हें अपने घर बुलाएं और होली के दिन उन्हें किसी प्रकार का मीठा आदि खिलाएं। निश्चित तौर पर आपके घर परिवार के ऊपर फायदा देखने को मिलेगा, बल्कि गर्भवती महिला के हाथ का होली के दिन ग्रहण करके अपने ऊपर आप पाप चढ़ाने का कार्य करते हैं, तो इस बात का आपको ध्यान जरूर रखना चाहिए। इसी तरह दोस्तों इस बात का ध्यान रखें, होली के दिन भूल कर भी काली उड़द की दाल नहीं खाएं। काली उड़द की दाल अगर आप होली के दिन ग्रहण करते हैं तो दोस्तों आपके जीवन के अंदर शनि दोष लग सकता है, उसका देखते ही देखते आपको दुखद परिणाम भी झेलना पड़ सकता है। तो उम्मीद है कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इस प्रकार की अन्य जानकारी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, ताकि ऐसी जानकारियां आपको मिलती रहेगी। जय श्री राम मित्रों, धन्यवाद मित्रों।